नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोनिका और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार सी recipe को। वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आएगा तो प्लीज़ उसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे रहे हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
तो चलिए शुरू करते हैं। इस recipe को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने kacche aalu का यूज़ किया है। इसे ग्रेटर के मीडियम वाली साइड से हम ग्रेट कर देंगे। आलू को पहले मैंने अच्छे से छील के वॉश कर लिया था। इसके बाद हम इसे ग्रेट करेंगे अच्छे से। ये recipe खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप इस फ्रेंड्स इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस recipe को बनाने के लिए हम जो भी मटेरियल यूज़ करने वाले हैं वो घर पे इजीली अवेलेबल होता है, तो इसे कोई भी बना सकता है। तो चलिए आलू ग्रेट हो गया। इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया है besan एक कटोरी और एक कटोरी से थोड़ा सा कम यहाँ पे मैंने सूजी ले ली है। इसके बाद यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज ऐड कर देंगे कट करके, और एक ही मैंने यहाँ पे टमाटर लिया है, उसे भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसके बाद मैंने तीन हरी मिर्च ली हैं, इन्हें बारीक बारीक कट करके इसमें ऐड कर दिया है। आधा चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और इसके बाद मैंने एक चम्मच ही रेड चिल्ली पाउडर लिया है। इसके बाद नमक आप इसमें डाल लीजिएगा अपने टेस्ट के अनुसार, जितना भी आप पसंद करते हो। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच चाट मसाला। अब जिस कटोरी से हमने मेजरमेंट ली थी उसी कटोरी से मैंने चार कटोरी पानी ऐड किया है। यहाँ पे दो कटोरी सूजी और besan मिला के हुआ था, तो इसके डबल हमने पानी डालना है, मतलब चार कटोरी हम पानी डालेंगे। अच्छे से इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे, लम्स फ्री, लम्स नहीं रह जाने चाहिए। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपके पास विस्कर है तो ठीक है, अगर नहीं है तो आप पहले besan और सूजी को घोल लीजिएगा, उसके बाद इसके अंदर वेजेस डालिएगा, वरना लम्स पड़ जाएंगे। देखिए अच्छे से हमने इसे मिला लिया है, हमारे कोई भी लम्स नहीं रह गए हैं। अब इसे रखते हैं साइड में, चलते हैं हमारे नेक्स्ट प्रोसेस में। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई में ऑयल ले लिया है, सरसों का तेल लिया है यहाँ पे मैंने। यहाँ पे मैं एक चम्मच जीरा और एक चम्मच ही राई ऐड कर दूँगी इसमें, और थोड़ा सा यहाँ पे हींग ऐड करेंगे। हींग से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और डाइजेशन में भी हेल्प करता है ये। इसके बाद इसमें जाएगा कड़ी पत्ता, एक बड़ा चम्मच भर के मैंने यहाँ पे कड़ी पत्ता ले लिया है। बड़े पत्ते थे तो मैंने इस तरीके से कट करके ले लिया है, आप चाहो तो पूरे के पूरे ही डाल सकते हो। अब जब ये चटकने लग जाएगा तो जो हमने बैटर बना के रखा था besan और सूजी का, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे और लगातार स्टर करते रहेंगे, चलाते रहेंगे, वरना ये नीचे से जो है लग जाएगा। यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक पैन का यूज़ किया है, आप कोई भी पैन का यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये स्टिकी डो बनेगा इसका। तो चाहे मैं नॉन स्टिक में करूँ चाहे नॉर्मल में करूँ तो इसमें चिपकेगा ही ये। देखिए इस तरीके से साइडों में कैसे चिपक रहा है, बट जब ये लास्ट में डो फॉर्म में आ जाएगा तो अपने आप ये कढ़ाई छोड़ने लगेगा। देखिए इसे करने में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा है, दो से तीन मिनट लगे थे, बस ये डो फॉर्म में आ गया। बस गैस की फ्लेम को ऑफ़ करेंगे और यहाँ पे एक थाली को ग्रीस कर लेंगे ऑयल से अच्छे से, और जो हमने बैटर बना के रखा था डो, मतलब इसके अंदर हम ट्रांसफ़र कर देंगे और अच्छे से डैप डैप करते हुए इसको शेप दे देंगे, एकदम इक्वल कर देंगे।
अगर आपके स्पैचुला में पीछे से चिपक रहा हो तो आप ऐसा करिएगा, पीछे हल्का सा ऑयल लगा लीजिएगा। ऑयल लगाने से क्या होगा, ये चिपकेगा नहीं और एकदम इक्वल सा सेट हो जाएगा। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड में, आधे घंटे में ही सेट हो जाता है। अगर आपको जल्दी है तो फ्रिज में रख के फटाफट से सेट कर सकते हैं। मैंने 20 से 25 मिनट के लिए इसे पंखे के नीचे रखा था, ये अच्छे से सेट हो गया है। तो चलिए इसे कट कर लेते हैं। कटिंग आप अपनी मर्ज़ी से कर लीजिएगा, जैसी भी शेप आपको पसंद हो वैसी शेप में इसे कट कर लेंगे। ये नाश्ता खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा। चलिए मैं आपको एक पीस निकाल के दिखाती हूँ कितने अच्छे से निकल आया है, बहुत ईजीली निकल आया है ये हमारी थाली से। बस ये है कि थाली में ग्रीसिंग हमने अच्छे से करनी है। अब मैंने यहाँ पे ऑयल चढ़ा दिया था गर्म होने को। यहाँ पे हम इसे डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं, शैलो फ्राई कर रहे हैं। तो इसमें जितने भी हमारे इसके पीसेस आ सकते हैं besan के, मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी और दोनों साइड से अलट पलट के हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। दूसरी साइड से भी हम इतना ही सेकेंगे इसे। बस ये बनके तैयार हो जाएगा हमारा ये चटपटा सा नाश्ता। खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इसके साथ चाहो तो आप ग्रीन चटनी बना सकते हो, वरना आप रेड केचप के साथ भी खाओगे तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आप इतना ऑयल खाना नहीं चाहते हो तो आप इसे एयर फ्रायर में भी कर सकते हो। उसके अंदर भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनते हैं। मैंने उसके अंदर भी ट्राई किया हुआ है इसे बना के। आई होप आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ उसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो उसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे ऐसी ही अमेजिंग recipe के साथ। Till then bye bye.